साल 2020 हमारे लिए भले ही कटु स्मृतियां वाला रहा होगा, क्यों? क्योंकि कोरोना महामारी जो आया था, सब लोग सोच रहे थे कि हम जिंदा रहेंगे या ना रहेंगे। लेकिन साल 2020 में एक ऐसा काम हुआ है जो इतिहास में सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों वर्षों तक अमिट रहेगा। वो काम है भगवान श्री राम के मंदिर का शिलान्यास। क्या क्या परिवर्तन हुए हैं भगवान श्री राम के मंदिर के शिलान्यास के बाद, मैं इसे आप सबके बीच पंक्तियों के माध्यम से रखना चाहता हूँ। वो पंक्तियां ये है कि हम सबके भीतर भगवान श्री राम विराजमान हैं। मैं उन्हीं भगवान श्री राम को प्रणाम करते हुए इस पंक्तियां को शुरू करता हूँ कि राम जी से आदि अंत, राम जी से आदि अंत, राम नाम है अनंत, सृष्टि का विधान एक राम नाम तथ्य है। राम से बने हो आप, राम में मिलोगे आप, मुक्ति का प्रवाह एक राम नाम पथ्य है। तो राम के बिना नहीं बनेगा कोई काम यहाँ, तो राम के बिना नहीं बनेगा कोई काम यहाँ, राम नाम तार देगा एक सत्य कथ्य है। और जिंदा जो रहेंगे तो करेंगे राम राम सभी, और मर गए तो लोग कहे राम नाम सत्य है, और मर गए तो लोग कहे राम नाम सत्य है। क्या क्या परिवर्तन हुए हैं भगवान श्री राम के मंदिर के शिलान्यास के बाद, आइए देखिए कि खत्म हुआ वनवास राम का, फिर दिवाली आई है। खत्म हुआ वनवास राम का, फिर दिवाली आई है। माँ कौशल्या के आंखों में फिर खुशहाली छाई है। माँ कौशल्या के आंखों में फिर खुशहाली छाई है। कि अंधकार का वक्ष चीर कर देखो सूरज निकला है। अंधकार का वक्ष चीर कर देखो सूरज निकला है। भारतीय परिधान ओढ़ कर देखो जनगण निकला है। भारतीय परिधान ओढ़ कर देखो जनगण निकला है। बरस 500 बाद धरा पर, बरस 500 बाद धरा पर ऐसा शुभ दिन आया है। बरस 500 बाद धरा पर ऐसा शुभ दिन आया है। और बड़े दिनों के बाद अवध में केसरिया लहराया है। बड़े दिनों के बाद अवध में केसरिया लहराया है। बड़े दिनों के बाद अवध में केसरिया लहराया है। बड़े दिनों के बाद अवध में केसरिया लहराया है। और क्या क्या परिवर्तन हुए हैं भगवान श्री राम के मंदिर के शिलान्यास के बाद, आइए देखिए कि साढ़े पंद्रह हजार पेज का हलफनामा सुप्रीम कोर्ट में इसलिए पेश किया गया कि भगवान श्री राम पैदा हुए कि नहीं।
उसी सुप्रीम कोर्ट में जो भगवान श्री राम के जन्मदिन के दिन, रामनवमी के दिन बंद रहता है, वो खूब छुट्टी मनाता है। उस सुप्रीम कोर्ट में साढ़े पंद्रह हजार पेज का हलफनामा पेश किया गया कि भगवान श्री राम पैदा हुए कि नहीं। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि पतझड़ बीत गई हरियाली ने फिर दस्तक दे डाली, पतझड़ बीत गई हरियाली ने फिर दस्तक दे डाली। गंदी जीवा मौन हुई जो देती थी प्रतिपल गाली, गंदी जीवा मौन हुई जो देती थी प्रतिपल गाली, गंदी जीवा मौन हुई जो देती थी प्रतिपल गाली। रामराज का उदय हुआ है आर्यवर्त के आँगन में, रामराज का उदय हुआ है आर्यवर्त के आँगन में। राम नाम की गूंज उठी पूरे भारत के जीवन में, सभी गिलहरी बन के आए रामदूत मैदानों में, सभी गिलहरी बन के आए रामदूत मैदानों में। ताकत दुनिया को दिखला दी कलयुग के हनुमानों ने, ताकत दुनिया को दिखला दी कलयुग के हनुमानों ने, ताकत दुनिया को दिखला दी कलयुग के हनुमानों ने। साल उन्नीस सौ बयानवे का वह दर्द मैं आप सबके बीच खींचना चाहता हूँ। वह मंदिर हमारे लिए मंदिर नहीं है साहब, वो हमारे लिए एक आस्था का केंद्र है, वो हमारे लिए इतिहास का निर्माण है। हम सब दस दस रुपए की पर्ची, दस दस रुपए की रसीद कटवाए ताकि भगवान श्री राम का मंदिर बन सके। चाहते तो हमारे देश के चार पांच बड़े लोग ही मिलकर इस देश, इस मंदिर को बना सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। हमारे पसीने से निकले निकले बूंद से निकली कमाई का यहाँ सहयोग लिया गया ताकि भगवान श्री राम का मंदिर बन सके। छोटे से लेकर बड़े व्यक्ति तक से आर्थिक सहयोग किया गया कि भगवान श्री राम का मंदिर बन सके। क्या है मंदिर हमारे लिए? मैं मंदिर की परिभाषा आप सबके बीच रखना चाहता हूँ कि यह मंदिर गंगा यमुना के पावन जल की धारा है, यह मंदिर गंगा यमुना के पावन जल की धारा है। पुरखों ने जो देखा था वो प्यारा सपना हमारा है, पुरखों ने जो देखा था वो प्यारा सपना हमारा है। पंपापुर में माँ सबरी की नैनों की यह आशा है, पंपापुर में माँ सबरी की नैनों की यह आशा है। घायल पड़े जटायु के मन की यह सच्ची अभिलाषा है, घायल पड़े जटायु के मन की यह सच्ची अभिलाषा है। यह मंदिर तो शिलालेख है सनातनी सच्चाई का, यह मंदिर शिलालेख है सनातनी सच्चाई का। विजय तिलक है श्री राम पर तुलसी की चौपाई का, विजय तिलक है श्री राम पर तुलसी की चौपाई का।
जिस मंदिर के खातिर तो अब न सर्व समर्पित है, जिस मंदिर के खातिर तो अब न सर्व समर्पित है, वह मंदिर तो कार्य सेव का एक पावन तर्पण है, वह मंदिर कार्य सेव का एक पावन तर्पण है। मंदिर बनाने के निर्णय के बाद क्या परिवर्तन हुआ? इस निर्णय ने आशाओं का सूरज एक उगाया है, भारतवासी का सोया स्वाभिमान जगाया है, हर भारतवासी का स्वा, सोया स्वाभिमान जगाया है। इस निर्णय ने धारा दी है, अब आगे क्या करना है। राम काज को जीवन पूरा अपना अर्पित करना है। सदियों से जो वंचित था वो काम नेक कर डाला है और साठ साल से बिखरा हिंदू पुनः एक कर डाला है। साठ साल से बिखरा हिंदू पुनः एक कर डाला है। जय जय श्री राम।